नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से बाजू की Cutting and Stitching. तो देखिए यहाँ पे हम इसमें बाजू लगाएंगे। तो इसके जो आरूमल है वो बता दूं पहले। देखिए यहाँ से हमें ऐसे करके आरूमल नापनी है। तो यहाँ पे हमारे जो आरूमल है वो दस इंच है। कपड़ा हमारा ये डबल है, वेलवेट का कपड़ा है। अब देखिए यहाँ पे हमें कपड़े की जो चौड़ाई लेनी है वो लेनी है हमें अठारह इंच। तो अगर हम इस तरीके से देखें लंबाई कितनी हो रही है, तो जो लंबाई है उसी तरीके से हमें निकालना है। तो देखिए यहाँ पे हमें लंबाई मिल रही है बारह इंच की बाजू की, और यहाँ पे चौड़ाई है दस इंच, तो बराबर है दस इंच की चौड़ाई मिल रही है हमें, और यहाँ पे लंबाई मिल रही है हमें कपड़े की बारह इंच। तो हमारी तैयार दस इंच की बाजू तैयार हो जाएगी। हमें पहले अपना कपड़ा देखना है किस तरीके से कपड़ा है। तो अभी तो मैंने सोचा यहाँ से ले लूँगी। तो यहाँ पे इस तरीके से मेरी यहाँ पे लंबाई मिल जाएगी बाजू की। तो यहाँ पे कपड़ा कम है, लंबाई में कितना है दस इंच है। तो क्यों नहीं मैं इसको ऐसे करके निकालूं इस तरीके से। तो मुझे लंबाई ज़्यादा चाहिए, दस इंच की चाहिए लंबाई। तो ये कपड़ा बारह इंच का है लंबाई में, तो दो इंच हमारा सिलाई में जाएगा इस तरीके से, तो दस इंच तैयार मिल जाएगा। अब हमें यहाँ पे देखिए चौड़ाई ज़्यादा है, तो इसको चौड़ाई को कम करना है, क्योंकि फिर झोल सी आती वो भी बाजू अच्छी नहीं लगती है, तो चौड़ाई कम करेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे लेना हमें तीन इंच। इसको देखिए हमें ऊपर की साइड ऐसे करके लेके जाना है, Cutting का निशान। अब यहाँ पे आधा इंच Cutting कर लेंगे। अब इसको मैं आपको जोड़ के बताती हूँ किस तरीके से इसको जोड़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले हम नीचे की साइड पट्टी लगा लेंगे। अब देखिए सबसे पहले हम आरूमल के ऊपर इसको रखेंगे और नापेंगे। इस तरीके से नापना हमें। अगर हमारी चौड़ाई ज़्यादा होगी तो हम इसको काटेंगे। देखिए इस तरीके से नापना है, इस तरीके से। तो ये बराबर है। अब लगाएंगे।
आरूमल पे सिलाई लगाने के बाद अब हम बाजू की फिटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें जैसे हमारी बारह इंच की मोरी है तो छः इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद जो भी हमारा फिटिंग का निशान है उसमें हम इसको जोड़ेंगे इस तरीके से। अब देखिए हमने यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अगर आप इससे छोटे बाजू बनाना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके उस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने हर तरह की बाजू बताई है। जैसे छोटी बाजू कैसे बनानी है, बड़ी बाजू कैसे बनानी है, मीडियम बाजू कैसे बनानी है। तो प्लीज़ आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके ज़रूर देखें। देखिए यहाँ पे ये हमारी बाजू लग के तैयार है। तो इसी तरीके से हम अपनी दूसरी बाजू लगाएंगे। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। कुछ पूछना है या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।